Radhe Radhe सारे भाइयों ने। देखो भाई, option trading करते हो तो उसमें ना दो टाइप के लोग होते हैं। मैं डायरेक्टली टॉपिक पे ही आता हूँ। देखो, एक डायरेक्टली ऑप्शन को बाय करता है, एक को ऑप्शन को हेज करके पोजीशन बनाता है। अब इन दोनों में भी डिफरेंस है। ऑप्शन जो बाइंग करके चलता है ना, उसके पास रिस्क भी ज़्यादा होता है और रिवॉर्ड भी ज़्यादा होता है। वो पैसा कमा भी ज़्यादा सकता है और गवा भी ज़्यादा सकता है। बट ऑप्शन हेजर जो होता है ना, उसको पता है कि उसको मार्केट से रिटर्न ही लेना है और मार्केट में एक्चुअली रिटर्न ही निकल के आते हैं, एक का डबल नहीं होता। तो ऑप्शन हेजिंग में क्या चीज़ हो सकती है, इसके पास लो रिस्क रहेगा और लो ही रिवॉर्ड, कम लॉस कम प्रॉफिट, बट ये एक सेफ साइड से। कछुए और वो खरगोश वाली कहानी सुनी है ना, खरगोश उछलता हुआ जाता है कि इतनी आगे भाग गया। ये ऑप्शन बायर है ना, स्टार्टिंग में सोचते हैं बहुत पैसा है इसमें, कमाते रहेंगे कमाते रहेंगे, एकदम से गवा देंगे। बट ऑप्शन जो हेजिंग करके चलता है, इसको पता बड़ा लॉस तो हो नहीं सकता है, तो ये अपनी स्ट्रेटेजी पे काम करता रहता है। देखो फॉर एग्जाम्पल एक हेजिंग ही बताता हूँ आपको। मेरे को लगता है कि अभी ना निफ्टी का प्राइस चौबीस हज़ार तीन सौ सोलह है, ठीक है, चौबीस हज़ार तीन सौ, आज सैटरडे है तो इसका प्राइस इतना चल रहा है। मेरे को लगता है कि मार्केट को ऊपर जाना चाहिए। ये अमित नाम का बंदा है, ठीक है ना, इस अमित को लगता है मार्केट को ऊपर जाना चाहिए। तो ये क्या करेगा, एक कॉल बाय करते हैं, हर कोई करता है, ठीक है ना। इसने कितने पे बाय किया, 91 इसका प्राइस चल रहा था, इसने इसको बाय कर लिया। अब होगा क्या, अगर मार्केट ऐसे धीरे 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 करके ऊपर तो गई, बट एक्सपायरी वाले दिन ये चौबीस हज़ार पाँच सौ तक ही पहुंच पाई, ठीक है ना, एक्सपायरी के दिन तक चौबीस हज़ार पाँच सौ तक पहुंच पाई, तो इसको प्रॉफिट कितना होगा, 91 पे खरीदा था, चौबीस पाँच सौ पे एक्सपायरी दे दी, इसका प्राइस 100 का हो जाएगा, 91 पे इसने खरीदा था, 9 रुपये का प्रॉफिट, ठीक है। हाँ, हालांकि ये बात मानता हूं, जब ये मार्केट अच्छी खासी चौबीस हज़ार छः सौ तक पहुंच गई, ठीक है, तब इसका प्राइस हो जाएगा 200, तो मतलब इसको एक सौ नौ रुपये का प्रॉफिट। अब ये प्राइस कैसे बोल रहा हूँ, देखो भाई चौबीस हज़ार छः सौ है मार्केट, चौबीस नहीं ये चौबीस हज़ार चार सौ है, मार्केट कितने पे गई, चौबीस हज़ार छः सौ पे गई, तो कितना गैप हो गया, 200। ये 200 पॉइंट इन the money का हो गया ना, तो 200 पॉइंट इन the money का हो गया। एक्सपायरी वाले दिन इसका प्राइस 200 रुपये का होगा, जितने पॉइंट इन the money उसका प्राइस उतना ही होगा। अगर मार्केट ने चौबीस हज़ार चार सौ इक्यानवे पे एक्सपायरी दे दी, ठीक है ना, चौबीस हज़ार चार सौ पे एक्सपायरी दे दी, अब इसका प्राइस कितना होगा, चौबीस हज़ार चार सौ की कॉल का बताओ कितना प्राइस हो जाएगा, कितना इन the money में है ये, चौबीस हज़ार चार सौ इक्यानवे से चौबीस चार सौ कितना ऊपर आया, चार सौ से चार सौ इक्यानवे, सिर्फ इक्यानवे पॉइंट ऊपर आया ना, तो इसका प्राइस होगा 91, और इसने 91 पे ही खरीदा था, ठीक है, कुछ प्रॉफिट हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। अब बात करते हैं, अगर मार्केट यहीं पे एक्सपायर होगी, ठीक है ना, थोड़ी ऊपर चल के होगी या थोड़ी नीचे होगी, इसको लॉस कितना होगा भाई, टोटली बाईस सौ इक्यानवे रुपये का इसको लॉस हो जाएगा।
यही होगा ना, इसका प्रीमियम कितना हो जाएगा, जीरो। एक्सपायरी यहीं पे होगी, चौबीस चार सौ पे भी एक्सपायरी होती है तो भी इसको इतना लॉस हो गया। अब आती है ऑप्शन हेजर की बारी। अब वो ऑप्शन हेजिंग करता कैसे है, उस वो क्या करेगा, चौबीस चार सौ का उसने कॉल तो खरीद लिया, उसका व्यू भी मार्केट को ऊपर ले जाने का, बट वो अपने एक सेफ साइड में जाने के लिए एक पचास पॉइंट ऊपर का सेवेंटी वन इसका प्राइस चल रहा है, इसको क्या करेगा, इस ऑप्शन के प्राइस को, इसको भी एक लोट इसका सेल कर देगा, ठीक है, इसका एक लोट इसने सेल किया। अब इसके साथ क्या होगा, देखो पोजीशन अपना ऐड हो गया, इसका चार्ट निकल के ये आएगा। अब इसने क्या कर दिया भाई, इसने अपने रिस्क को फिक्स कर दिया कि भाई ये हाथ जोड़े, तू नीचे जा या ऊपर जा, मेरे को पता है मेरा पाँच सौ सोलह रुपये का तो लॉस हो सकता है और सात सौ चौंतीस रुपये का प्रॉफिट हो सकता है, बस। अब ये चाहे इतना नीचे गिरे या इतना गिरे या इतना गिरे, इसको कोई लॉस का टेंशन नहीं है। ये है सुमित, अमित को लॉस का टेंशन था, अमित को बाईस सौ रुपये का लॉस हो सकता था, ठीक है ना, जितना नीचे जाएगा उसका लॉस उतना ही होता जाएगा, पहले सौ होगा, फिर दो सौ होगा, फिर सात सौ होगा, ऐसे करते हुए बाईस हो जाएगा। सिर्फ एक लोट की स्टोरी है ये। बट इसको क्या है, मार्केट यहाँ आए, यहाँ पे आए या यहाँ पे आए या यहीं पे एक्सपायरी दे दे तो भी इसको पाँच सौ सोलह का लॉस होगा। बट अगर इसने एक्सपायरी चौबीस हजार चार सौ इक्कीस, ये है अपने पास चौबीस हजार चार सौ इक्कीस, ठीक है ना, अगर यहाँ पे इसके एक पॉइंट भी ऊपर दे दिया, चौबीस चार सौ बाईस पे भी दे दिया, तब भी इसको सात सौ चौंतीस रुपए का प्रॉफिट होगा। अब मार्केट यहाँ पे बंद हो, यहाँ पे हो, इस लेवल पे हो या कितनी ही ऊपर जाके बंद हो, इसका प्रॉफिट भी फिक्स है। अब स्टोरी आती है, कई बार क्या होता है कि ये तो एक लोट की है भाई, बड़ी बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड करते तब क्या, तब क्या होता है, अगर सिंपल ऑप्शन बाइंग कर रखा है, मार्केट ऐसे करके नीचे आ रखा, मैंने दस लोट भी ले लिए, यहाँ पे लॉस दिखेगा और नीचे आया और लॉस बढ़ जाएगा, और नीचे आया फिर से लॉस बढ़ जाएगा, और फिर मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर भी गया, जहां पे पोजीशन बनाई वहां पे भी आएगा तो भी लॉस ही रहेगा, ठीक है ना। अगर ऑप्शन बाइंग ही कर रखी है, अगर मेरे को ऑप्शन हेजिंग कर रखी है, ठीक है ना भाई, ऐसी चल रही है, अब ऐसे भी आ गई, थोड़ी सी ऊपर एक्सपायरी दे दे तो मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा। नीचे चल रही है, ठीक है भाई, लॉस फिक्स है, कितना ही नीचे चली जा हमारा लॉस थोड़ी ना बढ़ेगा। तो इसलिए अगर मार्केट का व्यू आपको लगता है कि अप साइड में है, इसमें हुआ क्या है, ऐसा हुआ क्यों, देखो यार सबसे मेन दिक्कत क्या होती है ऑप्शन बायर को, थीटा डीके टाइम वैल्यू का एक जगह ही खड़ा खड़ा टाइम वैल्यू तोड़ देता है। उसी के लिए जब मैं चौबीस हज़ार चार सौ का कॉल बाय कर रहा हूँ नाइन्टी वन पे, तो कुछ ना कुछ थीटा इसमें भी डिके होगा, इसका वैल्यू कम होगा, तो उसी लिए मैंने सेवेंटी वन का एक कॉल बेच भी दिया। अगर वो बेच दिया तो टाइम वैल्यू तो उसका भी टूटेगा, इसमें लॉस हो रहा होगा खड़ी खड़ी मार्केट में। अगर इसमें मैंने जो ये बाय किया इसमें लॉस हो रहा होगा, ये बाय कर रखा तो सेवेंटी वन का ये मैंने बेच भी तो रखा है, इसका थीटा डीके होगा तो इसमें क्या होगा अपन को प्रॉफिट, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इससे वो टाइम वैल्यू की जो दिक्कत आती है ना, खड़ी खड़ी मार्केट में हमारी टाइम वैल्यू टूट जाती थी, तो इससे वो कम होगा।
बात समझे, ये एक बिल्कुल नॉर्मल हेजिंग है, इसको नाम तो देते हैं यार कोई Bull Call Spread, ठीक है, ये नाम देते हैं। बट इसमें क्या होता है कि रिस्क रिवॉर्ड भी ठीक है अब ना, वन रेशियो वन पॉइंट फाइव तक का है ना, कि पाँच सौ रुपये का लॉस साढ़े सात सौ रुपये का प्रॉफिट, तो रिस्क रिवॉर्ड भी ठीक है। नंबर ऑफ ट्रेड ना बड़ा लॉस हो सकता, क्योंकि मैक्सिमम ट्रेडर के साथ होता क्या, वो लॉस तो बड़ा ले लेंगे, प्रॉफिट लेंगे छोटा, तो इसमें वो स्टोरी खत्म है भाई। ये अपने पास एक लक्ष्मण रेखा है, मार्केट चौबीस तीन सौ सोलह पे चल रही है, चौबीस चार सौ पच्चीस, चौबीस चार सौ इक्कीस, ठीक है, चौबीस चार सौ इक्कीस से एक पॉइंट भी अंदर एक्सपायरी दे दी चौबीस चार सौ बाईस पे भी, तो भी भाई साढ़े सात सौ रुपये का प्रॉफिट होगा। बात समझे, एक बार फिर अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो दो टाइप के ट्रेडर होते हैं, जो ऑप्शन बाइंग करते हैं उसको पता है उसने एक सौ रुपये का, अभी ये चार्ट तो समझ में आ गया होगा ना इसका, एक आपको टोटली ना नोट्स पे लेके चलता हूँ, ठीक है, वहाँ पे क्या चीज़ हो रखी है इसको एक अच्छे से समझेंगे। देखो दो टाइप के बंदे होते हैं, ये अमित था, ये सुमित है, बस ये दोनों भाई हैं। अब इसने क्या किया, इसने सौ रुपये का कोई भी एक कॉल खरीद लिया, इसका प्राइस नीचे आएगा नाइन्टी होगा, इसको डर लगेगा, एट्टी होगा डर लगेगा, सिक्सटी होगा डर लगेगा, फिफ्टी होगा डर लगेगा, परेशान हो जाएगा, सोचेगा यार इतना लॉस हो रखा है, इस पोजीशन को काट देते अपने पचास पॉइंट तो और बचा लेता हूँ, इतना लॉस ले लिया, तो मतलब एक लोट में भी कितने का हुआ, ग्यारह सौ रुपये का इसने लॉस ले लिया, क्योंकि वहाँ पे बाईस सौ का दिखा था, इसने ग्यारह सौ का ले, ले लिया। अब उसके बाद मार्केट ऊपर चला गया, बोलेगा शिट लॉस ले लिया, ऊपर चली गई, कोई नहीं, ये सुमित भाई है, ठीक है ना, इसने ऑप्शन हेज किया है, नीचे आई, कोई नहीं भाई आ जा, इसको दिखेगा डेढ़ सौ रुपये का लॉस, और नीचे आई तीन सौ का लॉस, और नीचे आई पाँच सौ का लॉस, बात खत्म। यहाँ तक इसको पाँच सौ का लॉस दिख गया। अब भाई तू ऐसे आ, ऐसे आ, पाँच सौ से बढ़ेगा ही नहीं, अगर फिर से घूमने के चलने लगी इसका फिर से प्रॉफिट स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको डर नहीं लगा ना पाँच सौ पे, इसको निकलना ही नहीं है, मैक्सिमम रिस्क है भाई, वो होना था वो हो गया। अब ऊपर चलेगी तो भाई साढ़े सात सौ का प्रॉफिट इसके हाथ में लग जाएगा। बट इस अमित का क्या करे, पोजीशन को यहाँ पे काट दिया, प्रॉफिट चल रहा होता अभी तक, पर ये डर के मारे निकल गया, ठीक है ना। और इसका ब्रेक इवन भी पास में ही है, क्योंकि इसको प्रॉफिट कब होता, जब मार्केट चौबीस चार सौ इक्यानवे पे ऊपर चलती, इसको प्रॉफिट कितना होगा जब चौबीस चार सौ इक्कीस के ऊपर चली, तो ये पास में ही है, क्योंकि मार्केट अभी चौबीस हज़ार तीन सौ सोलह पे है, तो ये जल्दी प्रॉफिट में आ जाएगा, ये कम आ पाएगा। हाँ उसके बाद भी अगर और भी ऊपर जा रही है तब इसको प्रॉफिट ज़्यादा होगा, बट इसका प्रॉफिट फिक्स हो चुका है साढ़े सात सौ रुपये, इसका प्रॉफिट फिक्स है। तो भाई इसने रिस्क भी नहीं लिया, और इतनी ऊपर भागेगी वो कभी न्यूज़ बेस पे हो गया या कोई इवेंट वगैरह हो गया तब आती है, ठीक है ना। तो ये दोनों केस हैं, होप आप लोगों को क्लियर हुए होंगे। ऑप्शन हेज करने के लिए जो टाइम वैल्यू का दिक्कत आता है ना, तो एक ऑप्शन को बाय कर लो, अगले को सेल कर दो, ताकि जो खड़े खड़े टाइम वैल्यू टूटती है ना, वो खत्म हो जाएगी आपकी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो लाइक और शेयर जरूर कर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना। और भाइयों के प्यार देखा था, कमेंट सेक्शन में दिक्कत आती है ना, अगर आपको कोई भी समझ में नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में बता दिया करो, कमेंट पढ़ता हूँ मैं सब भाइयों के, ठीक है ना, ऐसा कोई बात नहीं है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके भाई, Radhe Radhe.